नमस्कार किसान भाइयों, आपका हमारे इस वीडियो में स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम मौसम के पूर्वानुमान के बारे में आपको अवगत करवाएँगे। हमारे क्षेत्र में किस दिन और किस समय मानसून आएगा। सो किसान भाइयों, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। किसान भाइयों, हम जानकारी लगभग आपको डेढ़ महीने यानी पैंतालीस दिन की देंगे। सो किसान भाइयों, चलिए जानते हैं हमारे यहाँ मानसून कब स्टार्ट होगा। तो बहुत दिनों के बाद आप से मानसून के बारे में हम बात करेंगे 2023 के बारे में चर्चा करेंगे। हालाँकि स्थितियाँ तो जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर चारों महीनों की स्पष्ट है, पर बात हम 45 दिन यानी डेढ़ महीने की करेंगे। चलिए जानते हैं स्टेप बाय स्टेप हर 10 दिनों का मौसम पूर्वानुमान। किसान भाइयों, दिनांक एक से 10 जून तक इन 10 दिनों के दौरान 3-4 जून को एक वेदर सिस्टम एक्टिव होने के कारण नीमच, मंदसौर, रतलाम और उज्जैन के कुछ हिस्सों में मध्य बारिश होने की संभावना रहेगी। बाकी धार, इंदौर, देवास, शाजापुर, खरगोन आदि जिलों में कुछ स्थानों पर बारिश की संभावना रहेगी। बाकी दिनों मौसम साफ रहेगा। इसी दौरान पाँच से जून को अरब सागर में एक चक्रवाती तूफान, जबकि बंगाल की खाड़ी में एक निम्न दबाव का क्षेत्र बनेगा। दिनांक 10 से 20 जून तक 10 से जून के आसपास मानसून कर्नाटका के आसपास पहुंचेगा। इन 10 दिनों के दौरान बारिश की कोई खास संभावना नहीं है। मौसम साफ और शुष्क बना रहेगा। और जो पाँच से जून को अरब सागर में जो तूफान बना है वो आगे बढ़ता हुआ दिखाई देगा और वह पाकिस्तान की तरफ रुख करेगा। जबकि बंगाल की खाड़ी में बना एक निम्न दबाव भारत के पूर्वोत्तर राज्य यानी असम, मेघालय, बंगाल की तरफ जाएगा, जिसके कारण इन राज्यों में अच्छी या शानदार बारिश होगी। और 12 या 13 जून को मौसम विभाग मानसून के बारे में घोषणा करेगा और अरब सागर में बनने वाले तूफान के कारण पूर्वोत्तर राज्यों को छोड़कर पूरे भारत में बादल एक बार हट जाएँगे और मानसून के आगे बदलने की प्रक्रिया पूरी तरह से इन 10 दिनों में रुक जाएगी, क्योंकि ये तूफान मानसून के आगे बढ़ने की सारी शक्ति एनर्जी अपनी ओर खींच लेगा। जियोग्राफी के अनुसार अरब सागर में इस समय कोई तूफान बनना मानसून के लिए खतरा होता है। 20 जून से 30 जून तक मौसम सुहाना रहेगा। इन दौरान बिन बारिश वाले बादल देखने को मिलेंगे, जबकि 20 से 30 जून के बीच दक्षिणी पश्चिम जिलों में कुछ स्थानों पर माध्यम से तेज बारिश हो सकती है, लेकिन अधिकतर स्थानों पर अभी भी सूखे रहेंगे और 30 जून के आसपास मानसून जो कर्नाटक पर आकर रुका था वो आगे बढ़ जाएगा और आधे महाराष्ट्र को कवर कर लेगा एक जुलाई से 15 जुलाई तक। तो किसान भाइयों, एक जुलाई से 15 जुलाई तक बादलों की आवाजाही चलती रहेगी, परंतु बारिश की संभावना कम रहेगी, जबकि 10 से 15 जुलाई के दौरान पूरे एमपी में बारिश रफ्तार पकड़ेगी और अच्छी या शानदार बारिश होगी और इन्हीं दिनों में मानसून की एमपी में एंट्री होगी। उपरोक्त जानकारी के अलावा हम समय समय पर आपको खेती बाड़ी से संबंधित जानकारी भी हमारे चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड करवाते हैं। सो किसान भाइयों, जानकारी थोड़ा भी बेनिफिट हुआ हो तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को अवश्य सब्सक्राइब।